Hey everyone, welcome back. So हम देख रहे थे URL pattern. अगर पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिए, उसी पर डिपेंडेंस है ये आगे के वीडियो सारे। ओके, और URL pattern हमारे प्रोजेक्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है URL pattern का। URL pattern लिखोगे तभी तो आपका प्रोजेक्ट बन पाएगा। ओके, तो चलिए एक रिमेंबर करते हैं। ओके, तो पिछले वीडियो में हमने क्या किया था, एक व्यू फंक्शन जो कोर्स के लिए बनाया था, सेकंड मल्टीपल एप्लीकेशन बनाए थे हमने एक ही प्रोजेक्ट के अंदर। यहाँ पर भी देख सकते हैं आप, मैं यहाँ पे ये जो है हमारा मेन प्रोजेक्ट है, इसी के साथ इनर प्रोजेक्ट क्रिएट होता है बाय डिफ़ॉल्ट और ये फाइल क्रिएट होती है। हमने दो एप्लीकेशन इसी के अंदर बनाए हुए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे एक कोर्स नाम से और ये है फीस नाम से, ये दो एप्लीकेशन, और इनके लिए हम URL डिफाइन किए थे कहाँ तक, यहाँ पे प्रोजेक्ट लेवल पर इस URL में। ओके, तो हमने ये जो देखा है सारे जो व्यू फंक्शन बनाए थे हमने व्यू बेस्ड फंक्शन बनाए थे। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं, ये हमने पिछले वीडियो में सारी चीज़ें देखी है। जस्ट मैं आपको रिकैप करा करा रहा हूँ। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो हमने क्या किया था, हमने दो अलग-अलग यहाँ पे एप्लीकेशन बनाए थे, इसीलिए इनके दो एप्लीकेशन के अंदर सेम व्यू फंक्शन होते हैं। ओके, तो इनके लिए हमने दो अलग-अलग यूनिक एज ए रेफरेंस बनाए थे अलग-अलग। ओके, और यहाँ पे हमने फंक्शन को मैपिंग किया था। ये सारी चीज़ें हमने देखी है। ओके, और हम इसे कहते हैं, क्या कहते हैं, URL pattern inside project. अब ये URL pattern inside project ये एक अलग मेथड है। ओके, जब आप छोटे प्रोजेक्ट के साथ काम करते हो तो URL pattern inside project कर सकते हो, मगर जब आपका प्रोजेक्ट बड़ा हो, ओके, जैसे कि बड़े-बड़े प्रोजेक्ट के साथ आप अगर काम कर रहे हो, अगर आपको URL pattern लिखना है, बहुत सारे एप्लीकेशन लिख रहे हैं अंदर, समझिए। ओके, जैसे कि हम एग्जांपल की ओर से देखते हैं, फेसबुक यूज कर रहे हैं, समझिए आप। फेसबुक में ऐसी नहीं कि चीज़ें हर एक चीज़ पर आप क्लिक करोगे तो अलग-अलग पेज में आपको रीडायरेक्ट कर, करेगा। मतलब रीडायरेक्ट करेगा मतलब अलग-अलग वहाँ पे क्या होती है, एप्लीकेशंस होती है। अब इन सारे चीज़ों को, एप्लीकेशन को हैंडल करने के लिए एक ही प्रोजेक्ट के अंदर, इस प्रोजेक्ट के अंदर, इस URL के अंदर सारे URLs लिखने, क्या ये बेहतर होता है? बिल्कुल नहीं। ओके, तो क्या होता है, सब URL जो हमारे एप्लीकेशन है, ये कोर्स एप्लीकेशन है और ये फीस एप्लीकेशन है, ये दोनों एप्लीकेशन एक ही URL पर डिपेंड करेंगे जो प्रोजेक्ट लेवल पर। मगर हम क्या करेंगे, अब हम इस एप्लीकेशन के लिए अलग से URL define करेंगे इसी एप्लीकेशन के अंदर, और इस एप्लीकेशन के लिए अलग URL define करेंगे इसी एप्लीकेशन के अंदर। मतलब हम क्या करेंगे, इन एप्लीकेशन को इंडिपेंडेंट करेंगे, ना कि इस पर डिपेंडेंस रहे।
ओके, इंडिपेंडेंट रहे जब हम कभी हमें अगर एप्लीकेशन की ज़रूरत हो। ओके, अगर मुझे इस कोर्स से, ये कोर्स से समझिए, जैसे कि मैं दो एप्लीकेशन बना रहा हूँ, क्या एक क्वीन एक महारानी, दोनों एप्लीकेशन की कंसेप्ट सेम है, समझिए एग्जाम्पल की ओर से दोनों एप्लीकेशन की सेम कंसेप्ट है, महारानी और क्वीन, दो एप्लीकेशन बनाने हैं, दोनों की सेम सेम कंसेप्ट है, मगर उनका जो नाम है अलग है, नाम अलग है मगर सारी चीज़ें सेम है। अब एप्लीकेशन का नाम ये क्या है, codewithkiran है। ओके, उसी तरह मुझे बनाना है कोड विथ रोहन, समझिए कोड विथ रोहन बनाना है, तो ये प्रोजेक्ट को आप कॉपी नहीं कर सकते हैं, मगर आप एप्लीकेशन को कॉपी कर सकते हैं इस इसके अंदर के, मगर आप प्रोजेक्ट को कॉपी नहीं कर सकते। इसीलिए आपको इससे इसे क्या करना है, इंडिपेंडेंट करना है एप्लीकेशन को। जब अगर आपको इस एप्लीकेशन को कॉपी करके अदर प्रोजेक्ट के अंदर इंक्लूड करना है तो आसानी से कर पाए। कैसे करेंगे, क्योंकि आपका जो प्रोजेक्ट है ये डिपेंडेंसी नहीं रहेगा इस प्रोजेक्ट पर। जब आप यूआरएल इसे इसके इंडिपेंडेंस बनाएंगे इसी के अंदर, तो, तो किस तरह बनाएंगे सारी चीज़ें हम आगे देखेंगे। ओके, जस्ट आप थ्योरेटिकली समझिए, आगे हम प्रैक्टिकली भी देखेंगे सारी चीज़ें। आगे बढ़ते हैं, why URL pattern inside application. Inside application हमें क्यों ज़रूरी है, हमने पहले ही बता दिया है कि मैंने क्यों ज़रूरी है। ओके, एग्जाम्पल की ओर से भी बताया है, जैसे कि आप यहाँ पर भी देख सकते हैं और यहाँ पे देखेंगे, so far we have learn to define URL pattern as a project level for overall application. This approach increase the dependency of application in project, which means if we want to use particular application for or another project, we may face issues. मैंने बता दिया, वही बता रहा है यहाँ पर भी। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे देखना, ये हमारा एप्लीकेशन है कोर्स और ये फीस एप्लीकेशन है, दो एप्लीकेशन है। अगर इन दोनों के लिए मैंने एक ही इसी एप्लीकेशन इनर प्रोजेक्ट के इसी प्रोजेक्ट के अंदर यूआरएल यहीं पर दोनों को यहाँ पर डिपेंड यहाँ पर लिख लो, तो ये दो एप्लीकेशन इस प्रोजेक्ट पर डिपेंड हो जाएंगे। अब इसकी जो इंडिपेंडेंसी इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस मिलना चाहिए ये नहीं मिलेगा, सारे ये दोनों एप्लीकेशन डिपेंड्स रहेंगे इस यूआरएल पर, इस प्रोजेक्ट लेवल पर। ओके, तो इसके लिए बहुत सारे इश्यूज फेस करने पड़ेंगे आपको जब आप बड़े लेवल पर काम करेंगे। तो आगे देखते हैं, और each application should be independent और less depend on project, so we could use our application in different project easily without worrying about urls.py available in project folder.
आगे पढ़ते हैं, जो हमने पढ़ा है ये ये सारी चीज़ें। Following are the benefit of defining URL pattern inside application. Inside application, जैसे कि इनसाइड एप्लीकेशन में हम अगर URL pattern लिखते हैं, बहुत सारे बेनिफिट है। मैंने ऑलरेडी बताया है कि किस तरह आप आपके एप्लीकेशन को कॉपी करके अनदर प्रोजेक्ट के अंदर आप ले जा सकते हैं, सिंपल। ओके, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। Reduce the dependency of application, इससे क्या फ़ायदा होता है? Reduce the dependency of application. इस जैसे कि एप्लीकेशन की मैंने बताया है कि ये कोर्स एप्लीकेशन है हमारा, रिड्यूस हो जाएगी जो भी डिपेंडेंसी है इस पर हम जो डिपेंड डिपेंडेंसी कर रहे हैं इस इनर प्रोजेक्ट के अंदर, तो ये रिड्यूस हो, हो जाती है। Okay, enhance application performance, performance में भी, भी थोड़ा सा इन्हांस होती है। Reusability of application becomes easy. Reusability मैंने बताया एग्जांपल की ओर से आपको कि महारानी और क्वीन दो प्रोजेक्ट बनाने हैं आपको, तो आप क्या करेंगे, अगर मैंने महारानी ऑलरेडी बनाया है प्रोजेक्ट, तो मैं क्या करूँगा, इस एप्लीकेशन को जो हमने अंदर महारानी वाला जो हम प्रोजेक्ट बना रहे हैं इसके अंदर जो एप्लीकेशन होगा और क्वीन क्वीन बनाना है मुझे, तो दोनों की कंसेप्ट तो सेम होगी। ओके, तो हम क्या कर सकते हैं, reusability of application become easy, copy paste कर सकते हैं सिंपल। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इन सारी चीज़ों को लिखने के लिए एक फंक्शन होता है इंक्लूड। ओके, हम इसका यूज़ करने वाले हैं। इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं क्या होता है। A function that takes a fully Python import path to another URL config, ये ऑफिशियल नाम है URL config module that should be include in this place. तो यहाँ पे पढ़ सकते हैं, optionally the application namespace and instance namespace where the entires will be include into can also be specified. Next, include also accept as an argument either an iterable that return URL pattern or two tuple containing such a iterable plus the names of the application namespace. URL patterns can be include other URL config modules. Syntax आप यहाँ पे सिंटैक्स दे सकते हैं, ये सारी चीज़ें पढ़ पढ़ सकते हैं आप। ओके, हम एग्जाम्पल के नज़रिए से देखेंगे आगे जाके। तो इसके अंदर क्या होता है, इंक्लूड लिखा जाता है, देन मॉड्यूल नेम, जो भी आपका एप्लीकेशन का मॉडल नेम है, नेम स्पेस, इसके बारे में हमने अभी तक जाना नहीं, तो जस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं सिर्फ। तो यहाँ पर आप इंक्लूड इस तरह भी लिख सकते हैं, इंक्लूड लिखकर पैटर्न लिस्ट लिस्ट दे सकते हैं, यूआरएल पैटर्न की लिस्ट। थर्ड आप पैटर्न यहाँ पे लिख सकते हैं, इंक्लूड लिखकर pattern list app name space comma name space none equals to equals to none. Okay, ये सारी चीज़ें लिखने की मेथड्स है, अलग अलग सिंटैक्स है, ये आगे देखेंगे हम जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे। ओके, जैसे आपको याद रखना है कि ये सारी चीज़ें हमने थेरेटिकली भी जानी है। Okay, where module URL config module और मॉडल नेम, मॉडल जो होता है यूआरएल कॉन्फ़िग मॉडल होता है और मॉडल ई नेम होता है। ओके, नेम स्पेस एक स्ट्रिंग होती है, instant name space for the URL entire being included. Pattern list, जो हमने पैटर्न लिस्ट कहा है यहाँ पर, iterable of path and और रीपाथ इंस्टेंस, एक इटरेबल पाथ होता है, इटरेबल और ये सारी चीज़ें क्या होती है, ये Python बेसिक है सारी चीज़ें। पैटर्न लिस्ट, लिस्ट किस तरह बनाई जाती है ये भी चीज़ें आपने Python बेसिक में सीखी है। ओके, सिर्फ आपको ध्यान रखना है जब आप एप्लीकेशन लेवल पर URL pattern बनाते हो तो आपको इस इंक्लूड, इंक्लूड मेथड की ज़रूरत होती है। बस आपका इतना भी ध्यान रखें तो बस है, इतनी सारी चीज़ें आपको ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं। बस, बस आपको इंक्लूड ये जो मेथड है, ये फंक्शन है, आपको याद रखना है कि जब आप एप्लीकेशन लेवल पर URL pattern बनाते हो तो इंक्लूड मेथड को आपको यूज़ करना है। अब कहाँ करना है, कैसे करना है, ये सारी चीज़ें हम आगे देखेंगे। ओके, तो इंक्लूड सिंटैक्स देखते हैं रियल टाइम में। Include module namespace equals to none, include pattern list, include pattern list app namespace comma namespace equals to none. Example देखते हैं यहाँ पर किस तरह करेंगे। जैसे कि हम प्रोजेक्ट लेवल पर देख रहे थे, प्रोजेक्ट लेवल पर ही ये इंक्लूड फंक्शन लिखा जाता है। Okay, from Django dot URLs import include, तो किस तरह करना है, इंपोर्ट इंक्लूड कॉमा पाथ। ये स-, ये चीज़ें, ये जो चीज़ें है बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स यानी कि URLs pattern में लिखा, लिखी जाती है। ओके, आपने देखा होगा ये पाथ होता है, आपको कॉमा करके यहाँ पे इंक्लूड लिखना है। ओके, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट होती है ऑलरेडी। आपको ये जो है मेथड, ये जो फंक्शन नाम है इंक्लूड, आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना है बस। URL pattern होते हैं हमारे जो सेम। अब URL pattern में यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पे, यहाँ पे उल्टी पुल्टी होती है। ये मैं कहाँ पर बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें प्रोजेक्ट लेवल पर, प्रोजेक्ट लेवल पर इस तरह ये चीज़ें होती है, बदल जाती है। जब एप्लीकेशन के अंदर आप URL pattern लिखते हैं अलग से, तो प्रोजेक्ट लेवल पर भी आपको इसे कनेक्ट करना होता है। प्रोजेक्ट में जो URL होता है हमारा, उसको हमें कनेक्ट करना होता है। कैसे, जैसे कि फर्स्ट एप्लीकेशन हमारी कोर्स, तो मैंने यहाँ पे URL लिखा कोर नाम से। ओके, देन कॉमा लिखा लगाया है और इंक्लूड किया है। इंक्लूड लिखना है आपको, इसके लिए पहले आपको इस यहाँ पर इंपोर्ट करना होता है इस फंक्शन को। देन आपको टपल के अंदर सिंगल कोट या डबल कोट में कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। सिंगल कोट के अंदर जो एप्लीकेशन का नाम है कोर्स, और उसके अंदर का जो आपकी फाइल है URLs डॉट करके URLs लिखना है। ओके, तो उसी तरह आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें किस तरह होती है, पाथ, ये रूट होता है, ये व्यू फंक्शन, ये कीवर्ड आर्गूमेंट्स हमने सीखे नहीं अभी तक, नेम इक्वल्स टू नन। तो ये सारी चीज़ें होती है। The view argument is a view function और the result of the view a view based class, class based views. It can be also be Django dot U R Ls dot include. हमने क्लास बेस्ड व्यू अभी तक सीखा नहीं, okay, as a view function सीखा है हमने। आगे देखते हैं, URL pattern same जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पर, इस तरह भी आप लिख सकते हैं। क्या कर सकते हैं यहाँ पर, आप यहाँ पे टप्पल पास कर सकते हैं और इसके अंदर यहाँ पे एक लिस्ट पास कर कर लिस्ट के अंदर आप यहाँ पे पाथ लर्न डीजे और व्यू फंक्शन यहाँ पर भी लिख सकते हैं। लर्न लर्न पी वाई स्लैश और व्यू फंक्शन लर्न Python. तो ये सारी चीज़ें आप इस तरह बहुत सारी मेथड्स होते हैं। अदर पैटर्न भी यहाँ पर इस तरह भी ये पैटर्न लिख सकते हैं। लर्न डीजे एक अदर पैटर्न लिखकर एक लिस्ट बनाकर आप फर्स्ट लिस्ट बना के आप लिस्ट इसी के अंदर इंक्लूड अदर पैटर्न इस तरह आप भी इंक्लूड कर सकते हैं। मगर ये दो चीज़ें, ये कहाँ पर है, ये और ये, ये दो चीज़ें मोस्टली यूज़ नहीं होती है, ये और ये, सिर्फ ये यूज़ होती है, आपको ध्यान रखना है, ये ही यूज़ होता है ज़्यादातर। आगे बढ़ते हैं तो हमने यहाँ पे प्रॉपर एग्जांपल लिया है, मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी ली है। तो मैंने क्या किया है, ये जो है इनर प्रोजेक्ट है हमारा और यहाँ पर हमने एप्लीकेशन लिखा है कोर्स, और जो सेकंड एप्लीकेशन है हमारी fees, multiple application one project के अंदर आप लिख सकते हैं। तो किस तरह राइट करना है URL pattern inside application को, तो ये देखिए आप। ओके, तो पहले तो यहाँ पर समझते हैं हम। Create a URLs dot P Y file inside each application, each case multiple application. तो आपको क्या करना है, हमने दो एप्लीकेशन यहाँ पे क्रिएट किए, कोर्स फीस। आप क्या करना है, आपको क्रिएट करना है URLs, URLs dot P Y file in application के अंदर। तो हमने यहाँ पे URLs dot P Y create की है और यहाँ पर भी सेपरेटली Python फाइल बनानी है URL same नाम से URLs dot P Y. तो दो इन्हीं के अंदर इनसाइड एप्लीकेशन हमने क्रिएट किया है, इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर URL pattern. ओके, अब ये इंडिपेंडेंट हो चुके हैं URLs। आगे पढ़ते हैं, write all URLs pattern related to application is URLs dot P Y file available inside application. तो हमने ये देखा include applications URLs dot P Y file inside projects URLs dot P Y files. तो आपको इंक्लूड करना है, क्या करना है, इंक्लूड करना है। ये जो हमने URLs लिखे हैं दो, ये और ये एप्लीकेशन लेवल पर, ये आपको इंक्लूड करना है इसके अंदर। ओके, ये मेन तो प्रोजेक्ट है, इसमें तो आपको बताना होगा कि हमने दो URLs अलग-अलग एप्लीकेशन में लिखे हैं, तो किस तरह लिखा है यहाँ पर इंक्लूड करना होता है। ओके, तो आगे सिंटैक्स भी देखते हैं हम, views dot P Y win P Y in application folder. Application folder, ये दो एप्लीकेशन है हमारे, कोर्स फीस, तो इसके अंदर ये व्यू है हमारा। ओके, देन देख सकते हैं इसके अंदर व्यू फंक्शन जो हम लिखते हैं किस तरह लिखते हैं, define learn Django request return H T T P response hello Django, कुछ भी आप देख सकते हैं टेक्स्ट। उसी तरह आप सेकंड फंक्शन लिख सकते हैं कि जो कि हमने एच वन टैग दिया है, मल्टीपल आप मल्टीपल फंक्शन वन व्यू के अंदर लिख सकते हैं।
उसी तरह U R S dot P Y in application folder. Okay, second course import view from, then यहाँ पे देख सकते हैं ये कि कहाँ पर लिख रहे हैं हम सारे ये U R S pattern application folder के अंदर। ओके, पहले तो आपको क्या करना है, व्यू के अंदर views dot P Y file के अंदर हमने दो फंक्शन बनाए हुए हैं, a define learn Django simple, define learn Python. जो हम सिंपल पिछले वीडियो में देखा है उसी तरह आपको बनाना है, बस सिंपल। इसके अंदर दो फंक्शन बनाया हमने। अब बात आती है कि URLs pattern बनाना है, क्योंकि URLs pattern हमने इनसाइड एप्लीकेशन में बनाया है। ओके, अब हम यहाँ पर URL pattern बनाते थे इसी के, मगर हमें इसी के अंदर बनाना है। जो सेम हम बनाते थे उसी तरह बनाना है इसके अंदर भी। बस इसके अंदर जब आप इंक्लूड करेंगे ये सारी चीज़ें हम आगे देखेंगे। बस आपको ये ध्यान रखना है कि हम एप्लीकेशन के अंदर ही URLs pattern लिखने वाले हैं, जो हमने पिछले बहुत सारे वीडियो में देखा है, उसी तरह बस हमें सिर्फ यहाँ पर लिखने हैं। यहाँ पे देखना फ्रॉम कोर्स इंपोर्ट यूज, जो URLs pattern है ये जो हमारा है एप्लीकेशन के अंदर, सेम आपको जो इंपोर्ट करना है कहाँ से, कोर्स। आपको यहाँ पे कोर्स लिखने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ऑलरेडी ये जो U R S dot P Y है कोर्स के अंदर ही होते हैं, तो लिखिए ना लिखिए डॉट कर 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 आप इंपोर्ट व्यू भी कर सकते हैं। ओके, सेम जो हम URL pattern लिखते हैं लर्न डीजे, और कहाँ से हमें ये फंक्शन मिल रहा है, जो मैपिंग करना है फंक्शन को व्यूज़ डॉट लर्न Django से। सेकंड उसी तरह learn P Y comma views dot learn P Y, same U R L, हमने दो URL pattern इसी के अंदर इनसाइड एप्लीकेशन में लिख लिए। ओके परफेक्ट। ये लिखने के बाद U R Ls dot P Y file in project folder. अब यहाँ पर हमने क्या किया, हमारे जो भी URLs pattern है इसके अंदर जो इसके अंदर इसके व्यूज़ के लिए चाहिए हमने लिखा। बस आपको ये URLs file हमने जो कहाँ पर लिखी है कोर्स के अंदर, यह हमें प्रोजेक्ट लेवल पर बताना होता है। अब हम आएंगे यहाँ पर, ओके, U R Ls dot P Y ये कहाँ पर है, प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर, यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसके अंदर आने के बाद यहाँ पे देखना from Django dot U R Ls import path include, ये सारी चीज़ें, ये जो होता है, ये जो लाइन होती है ऑलरेडी Django की ओर से मिलती है। बस आपको कॉमा करके इंक्लूड, ये जो मेथड है, ये फंक्शन है, आपको ये लिखनी है, इंपोर्ट करना है बस। करने के बाद नीचे आते हैं URLs pattern भी ये ऑलरेडी लिखा होता है, और हमारी ओर से लिखना है। यहाँ पर URL pattern कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि हम कोर्स के लिए बना रहे हैं तो मैंने यहाँ पे लिखा है कोर्स, सी ओ आर, कुछ भी लिख सकते हैं। ओके, और कॉमा ये मेन होती है, सेम स्पेलिंग लिखनी है इंक्लूड, जो आपने यहाँ पे लिखा है। इंक्लूड लिखकर जो टपल में पास करना है आपको इनसाइड सिंगल कोट, और आपको एप्लीकेशन का नाम लिखना है। जो URLs आप किस लिए किस लिए बना रहे हैं, इस कोर्स के लिए। अब कोर्स के अंदर हमने URLs define किया है U R Ls dot P Y. Okay, तो कोर्स डॉट URLs इस तरह लिखना है बस।
इतना ही आपको इंक्लूड करना है। फिर ये सारी चीज़ें आगे देखेंगे, जब हम प्रैक्टिकल में देखेंगे तो ये किस तरह हिट होगा, ये इंक्लूड किस तरह करेगा, ये सारी चीज़ें किस तरह रेंडर होती है, किस तरह ये बिहाइंड द सीन चलते हैं, सारी चीज़ें ये देखेंगे आगे। ओके, तो क्लोज करेंगे। तो हम इसे पैकेज कहते हैं। कोर्स जो है हमारा पैकेज है, हमने ऑलरेडी पढ़ा है। ओके, क्योंकि ये जो इनिट होता है, init dot P Y file होती है, ये ही हमारे फोल्डर को क्या बनाती है, Python पैकेज नेम। आगे ये U R S dot P Y Python file मतलब मॉड्यूल नेम होता है। ओके, सिंपल। देन हम जब हम हिट करेंगे U R S in U R S को, तो कैसे यू आर एल्स को हिट करेंगे, पहले तो ये पोर्ट चलता है हमारा 8000 पर, स्लैश लगाएंगे। अब ये कोर, ये कोर हिट होगा जब ये प्रोजेक्ट लेवल पर, पहले तो प्रोजेक्ट लेवल से स्टार्ट होगा ना, जो Django है हमारा, कोर हिट होगा पहले तो। ये कोर हिट करने के बाद स्लैश लगा, स्लैश लगा के ये इंक्लूड करेगा, इंक्लूड करके कोर्स में जाएगा। ओके, कोर्स एप्लीकेशन है हमारा, कोर्स डॉट यू आर एल्स। अब कोर्स डॉट यू आर एल्स कहाँ पर ढूंढेगा, यहाँ पर। ओके, अब इसके अंदर हमने क्या यू आर एल्स pattern define किए हैं, तो ये चलेगा यहाँ पर, ये फोल्डर यहाँ पर, यहाँ पे देखना, यहाँ पर अभी U R S dot P Y application folder के अंदर आएगा, यहाँ पे ढूंढेगा फर्स्ट आपने जो हिट किया है लर्न डीजे, लर्न डीजे कहाँ पर है, यहाँ पे ढूंढेगा लर्न डीजे, और इसका जो व्यूज़ डॉट लर्न Django है, जो ये फंक्शन है मैप कर रहा है, तो ये ढूंढेगा, ये सारी चीज़ें कहाँ पर ढूंढेगा, यहाँ पर व्यू फंक्शन के अंदर। तो ये बिहाइंड द सीन सारी चीज़ें होती हैं। फिर ये ढूंढने के बाद ये रिक्वेस्ट भेजेगा किसे, return H T T P response hello Django नाम से हमें दिखाई देगा यूज़र इंटरफेस के द्वारा। तो ये सारे बिहाइंड द सीन सारी चीज़ें चलती हैं। आगे भी देखना, उसी तरह आप यहाँ पर हिट करेंगे कोर, सेम एप्लीकेशन के अंदर दो यू आर एल pattern बनाए लर्न Python नाम से, उसी तरह ये इसे रेंडर, इसे एच टी टी पी रिस्पॉन्स करेगा। ये सारी चीज़ें बिहाइंड द सीन सारी चीज़ें चलती है। ओके, तो स्टेप्स देख लेते हैं हम किस तरह आपको सारी चीज़ें करनी है, एक रिकैप के रिकैप करा लेते हैं। ओके, तो create Django project, Django dash admin start project codewithkiran, same जो हम स्टेप फॉलो करते हैं अभी तक हमने फॉलो किए उसी तरह C D codewithkiran. Then आपको एप्लीकेशन को क्रिएट करना है इनसाइड प्रोजेक्ट के अंदर, same Python manage dot P Y start app course, और add install application to Django project using settings dot P Y file install app. ये आपको ऐप को जो आप, आप एप्लीकेशन क्रिएट करते हो आपको सेटिंग डॉट पी वाई के अंदर बताना होता है, इंस्टॉल करना होता है ऐप को। Okay, same write view function inside views dot P Y file, फिर आपको व्यू फंक्शन को राइट करना है, create U R Ls files inside each application, application के अंदर आपको यू आर एल्स लिखने हैं। आप इस एप्लीकेशन, इस व्यू के लिए आपको इसी यू आर एल्स में लिखने हैं, इसी एप्लीकेशन के अंदर यू आर एल्स में। उसी तरह यहाँ पर भी सेम, ये सारी चीज़ें होने के बाद आपको इंक्लूड करना है इस यू आर एल में जो एप्लीकेशन का नाम और यू आर एल्स का नाम, बस।
सारी चीज़ें ये स्टेप्स फॉलो करेंगे आप, जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे ये बेहतर जानेंगे सारी चीज़ें। URLs pattern related application in URLs dot py file available inside application, ये इनसाइड एप्लीकेशन हमारे पास अवेलेबल है। उसी तरह include application URLs dot py file inside project URLs dot py file, ये जो URLs हम लिख रहे हैं इनको हमें इंक्लूड करना होता है प्रोजेक्ट लेवल पर। यहाँ पर हमारे जो एप्लीकेशन का नाम, देन यहाँ पे URLs का नाम, बस यहाँ पर आपके जो URLs होंगे ये ऑटोमेटिकली ये इससे मैपिंग करेंगे, ये इससे मैपिंग करेगा और हमें सारी चीज़ें क्या बिहाइंड द सीन आपने लिखा है, बिजनेस लॉजिक है, हमें शो करेगा। ओके, तो इतनी सारी चीज़ें थी, ये सारी चीज़ें। तो पहले तो चलिए हम जानते हैं और ये सारी चीज़ें हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं। ओके, तो चलिए Visual Studio Code में चलते हैं। तो ओके, तो हम Visual Studio Code में आ चुके हैं। तो हमने पिछले वीडियो में बनाया था code C W K four video, मतलब ये फोर प्रोजेक्ट। तो हम यहाँ पे एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। यहाँ पर किस तरह क्रिएट करना है, Django, यहाँ पे Django डैश एडमिन लिखना है और यहाँ पे लिखना है स्टार्ट, यहाँ पे स्पेलिंग सही से होना चाहिए, start project. Okay, start project के बाद प्रोजेक्ट का नाम codewithkiran मैं फाइव करता हूँ और इंटर प्रेस करेंगे। ओके, तो परफेक्ट, तो यहाँ पर प्रोजेक्ट बन चुका है हमारा, आप देख सकते हैं। ओके, तो इसी के अंदर इनर प्रोजेक्ट और manage dot P Y file बन चुके हैं। ओके, सिंपल, परफेक्ट। तो हमें इसी के अंदर क्या करना है, दो एप्लीकेशन बनाने हैं। तो पहले तो हम इस प्रोजेक्ट के अंदर जाना है। ओके, एप्लीकेशन बनाने से पहले आपको इस प्रोजेक्ट के अंदर जाना है। तो सी डी और यहाँ पे codewithkiran फाइव नंबर से इंटर प्रेस करना और इस एप्लीकेशन के अंदर मतलब इस प्रोजेक्ट के अंदर आप जा चुके हैं। यहाँ पे आपको जो भी पाथ है आपका यहाँ पे शो करेगा। ओके, देन आपको क्या करना है, दो एप्लीकेशन क्रिएट करने हैं। तो एप्लीकेशन क्रिएट करने के लिए यहाँ पे लिखना है python और यहाँ पे लिखना है मैनेज, तो मैनेज होना चाहिए यहाँ पे मैनेज और डॉट पी वाई और यहाँ पे स्टार्ट, तो मैं क्या लिख रहा हूँ, स्टार्ट ऐप और ऐप का नाम कोर्स लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे कोर्स और इंटर प्रेस करना। ओके परफेक्ट, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन बन चुकी है कोर्स नाम से। ओके, और सारा जो स्ट्रक्चर है इसके अंदर ये स्ट्रक्चर भी बन चुका है, तो ये बाय डिफॉल्ट बनता है। उसी तरह मुझे और एक एप्लीकेशन बनानी है फीस नाम से, फीस इंटर प्रेस करना।
तो यहाँ पर देखना ये दोनों एप्लीकेशन हमारे बन चुके हैं, ये कोर्स, ये फीस, और इसी के अंदर ये जो है बाय डिफ़ॉल्ट इनर प्रोजेक्ट बनता है। ओके, तो इसे नीचे ले सकते हैं, ओके नहीं लेते हैं, इसके अंदर चला जाएगा नहीं तो ठीक है, ये कोई नहीं, ऊपर नीचे हो सकती है सारी चीज़ें ये। ओके, इस पर आपको ध्यान नहीं देना है, सिर्फ आपको यहाँ पे देखना है दो हमने प्रोजेक्ट अब प्रोजेक्ट के अंदर एप्लीकेशन बनाए हैं, ये कोर्स और ये फीस, बस। अब इतना बनने से हमारा काम होता है क्या? नहीं। तो हमें इन एप्लीकेशन को हमें इंस्टॉल करना होता है, कहाँ पर? इनर प्रोजेक्ट के अंदर जाना है और इसके अंदर सेटिंग डॉट पी वाई, और यहाँ पर आपको इंस्टॉल ऐप कहाँ पर है आपको ये ढूंढना है। इंस्टॉल ऐप यहाँ पर है, तो यहाँ पर पहले तो इंस्टॉल करना होगा कोर्स फर्स्ट एप्लीकेशन, और यहाँ पे सेकंड एप्लीकेशन है हमारी फीस। बस दो एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करके कंट्रोल एस करना है। बस इस सेटिंग डॉट पी वाई का काम हो चुका है, इसे हटा दो, बिल्कुल सही। अब ये बन चुका है हमारी चीज़ें। हमने क्या किया है, दो एप्लीकेशन जो बनाई हैं, पहले तो हमने सेटिंग डॉट पी वाई के अंदर इंस्टॉल कर लिया है। बस ये दो एप्लीकेशन बिल्कुल ये अनऑथोराइज है। ओके, अभी Django को पता है कि ये दोनों एप्लीकेशन हमने बनाए हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर। बस अब हमें क्या करना है, URLs pattern डिफाइन करने हैं प्रोजेक्ट लेवल पर। पहले तो हम डायरेक्टरी स्ट्रक्चर बना लेते हैं, फिर हम इसके अंदर का कोड लिखना चालू करेंगे। ओके, तो पहले तो स्ट्रक्चर बनाना है हमें। अब हमें स्ट्रक्चर बनाना है इस कोर्स के अंदर एक URLs डिफाइन करना है, मतलब URL फाइल लिखनी है। ओके, इनसाइड द application लिखने के लिए सिंपल आप यहाँ पर चलेंगे, यहाँ पर इस कोर्स पर क्लिक करना और राइट क्लिक करना। राइट क्लिक क्लिक करने के बाद न्यू फाइल पर क्लिक करना है, न्यू फोल्डर पर नहीं तो न्यू फाइल पर। ओके, न्यू फाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखना है U R Ls dot P Y. U R Ls यही स्पेलिंग होनी चाहिए, dot P Y enter press करना। ओके ओके परफेक्ट। तो inside application U R Ls dot P Y file हमने बना लिया। अब ये कोर्स के लिए बनाया, उसी तरह आपको क्या करना है, फीस के लिए बनाना है। सिंपल फीस के अंदर चलो, इस फीस ये एप्लीकेशन के अंदर चलना है, फीस नाम से राइट क्लिक करना है और न्यू फाइल पर क्लिक करना है। सिंपल उसी तरह आपको U R Ls dot P Y लिखना है और यहाँ पे इंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पे देखना इस फीस के अंदर हमारी U R Ls dot P Y file नाम से ये फाइल बन चुकी है, Python फाइल है ये। ओके, तो दो एप्लीकेशन के अंदर अलग अलग हमने इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर URLs pattern बना लिया, URLs फाइल। ओके, बस हमारी इतनी स्ट्रक्चर लिखना था हमें इस प्रोजेक्ट के अंदर। ओके, अब ये स्ट्रक्चर तो हमने बना लिया, बस आपको इसी के अंदर सारी जो कोड हमें मैनेज करना है, ये कोड को मैनेज करना है बस। तो पहले तो हम इसे हटा देते हैं।
इसको भी हटा देते हैं। जो मेन काम था हमारा, अब ये जो एप्लीकेशन है हमारे दो एप्लीकेशन है इसी के अंदर कोर्स फीस। अब कोर्स में चलते हैं। ओके, तो हम फंक्शन बेस्ड व्यू देख रहे थे, अभी तक वही देख रहे हैं। ओके, तो हमें फंक्शन बेस्ड व्यू लिखने के लिए हमें व्यू के अंदर चलना है। अब इस URLs के बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं, पहले तो आपको फंक्शन बेस्ड व्यू बनाना है, बस व्यू के अंदर चलो। ओके, और यहाँ पे आपका फंक्शन बेस्ड व्यू बनाना है। सिंपल, इसके लिए आपको क्या करना होता है, फ्रॉम इंपोर्ट करना होता है। फ्रॉम Django के ओर से इंपोर्ट करो, डॉट यहाँ पे लिखना है H T T P. Okay, इसमें से इंपोर्ट करना है आपको क्या, एच टी टी पी रिस्पॉन्स, तो आपको ये इंपोर्ट करना है। देन आपको सिंपल आपका फंक्शन लिखना है डिफाइन, और यहाँ पे लर्न Django लिख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे फंक्शन का नाम लिख रहा हूँ Django, और इसी के अंदर आप एक ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट लेगा। देन हम नीचे चलते हैं, हमें क्या करना है, रिटर्न करना है एच टी टी पी रिस्पॉन्स को, तो रिटर्न H T T P response, इसके अंदर रिस्पॉन्स कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि हेलो Django. ओके, ये रिस्पॉन्स हमने लिख लिया। उसी तरह हमने यहाँ पे क्या करेंगे, दो, दो एप्लीकेशन बना लेते हैं, सॉरी दो फंक्शन बना लेते हैं, एक लर्न Django और लर्न Python बना लेते हैं। मल्टीपल एप्लीकेशन बना सकते हैं ये एक व्यू के अंदर आप, और यहाँ पे hello Python. Okay, simple control S करना, इसे सेव करेंगे। अब हमने इस व्यू फंक्शन के अंदर दो हमने व्यू फंक्शन लिख लिए। ओके, एक लर्न Django, दूसरा है लर्न Python. अब इन दो व्यू फंक्शन के लिए हमें URL pattern डिफाइन करना है। ओके, URL pattern को हमें मैपिंग करना है। तो किस तरह करेंगे, हमने इस वीडियो में सीख, हम सीख रहे हैं इस वीडियो में inside, inside application URL pattern. अब इनसाइड हमने एक URL तो बना लिया है, URL फाइल। अब इसी के अंदर इन दोनों के हमें URLs pattern लिखने हैं। अब हमें प्रोजेक्ट लेवल पर नहीं लिखना है यहाँ पर इस प्रोजेक्ट के अंदर। ओके, तो आपको इतना याद रखना है कि आप इसी के अंदर URL pattern डिफाइन करेंगे जो हमने अभी तक करते आए हैं। सेम आपको यहाँ पे कंसेप्ट लागू करनी है। अब किस तरह लागू करनी है, तो इस यहाँ पर जो URL pattern है हमारा जो प्रोजेक्ट के अंदर सेम, तो चलते हैं यहाँ पर सेम मुझे ये सारी चीज़ें चाहिए, इसे कॉपी करता हूँ। ओके, जो कोर्स नाम का हमारा URLs है इसी के अंदर पेस्ट करता हूँ। ओके, पेस्ट करके मैं इसे हटा देता हूँ, मुझे इन सारी चीज़ों को ज़रूरत नहीं, सिर्फ मुझे URLs ये सब चीज़ें चाहिए थी, मुझे इसका भी ज़रूरत नहीं, सिर्फ यही चाहिए था। ओके, मैंने कॉपी कर लिया, बिन काम का है। तो हमें क्या करना है, पहले तो फ्रॉम हमें कहाँ का URL pattern लिखना है इस URL inside application में, तो आपको डॉट करके इसी कोर्स के अंदर का URLs लिखना है। ओके, तो इसी कोर्स के अंदर व्यूज़ फंक्शन है, तो हमें यहाँ पे कोर्स लिखने की ज़रूरत नहीं थी, डॉट लिखिए और यहाँ पे सिंपल इंपोर्ट करिए। इंपोर्ट किस तरह किया जाता है, इंपोर्ट और व्यूज़ को हमें इंपोर्ट करना है। सॉरी मैंने क्या कर दिया, व्यूज़, बस। तो आप क्या कर रहे हैं, फ्रॉम इंपोर्ट डॉट, मतलब इसी एप्लीकेशन के अंदर व्यू है हमारा, इंपोर्ट कर रहे हैं व्यू। अब यहाँ पर आपका पाथ लिखेंगे, सिंपल पाथ लिखेंगे। पाथ लिखने के बाद आपको इसी के अंदर आपका सेम जो हम URL pattern में लिखते हैं, लर्न डीजे और स्लैश लगाना, और यहाँ पे आपको क्या करना है, कॉमा लगा के व्यू को लिखना है व्यूज़ डॉट आपका जो भी फंक्शन का नाम है लर्न, क्या है, लर्न Django शायद, तो यहाँ पे शो भी करेगा आपको लर्न Django. ओके, तो ये फंक्शन लिखने के बाद तो यहाँ पर पाथ का यहाँ पे शो कर एरर शो करा क्योंकि हमने हट हमने इंपोर्ट नहीं किया है उसे। तो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे URLs और ये जो पाथ है हमारा इससे कॉपी करते हैं, इसी के अंदर ये URLs, और मुझे करना था यहाँ पर okay from Django dot URLs के अंदर से इंपोर्ट कर रहे पाथ, ये जो लिख रहे हैं हम। ओके, तो ये भी होना चाहिए। हम सिंपल जो कंसेप्ट है हमारी URL pattern लिखने की, उसी तरह हम यहाँ पर भी लिख रहे हैं जो इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर हम URLs लिख रहे हैं सेम। ओके, तो उसी तरह मुझे कहाँ पर चाहिए कॉपी पेस्ट, और लर्न Python के लिए भी हमें URL define करना है PY और व्यू, और यहाँ पे लिखना है मुझे Python. सिंपल दोनों फंक्शन के लिए हमें हमने क्या किया है, URL pattern लिखे हैं। अब ये मैप करेगा किसे, लर्न Django को, ये URLs यानी कि व्यू के अंदर है Django को, और रिस्पॉन्स करेगा हेलो Django. उसी तरह यहाँ पर हमने URLs लिखा है कोर्स के अंदर, ये जो है एप्लीकेशन के अंदर था। उसी तरह हमने लर्न PY लिखा है, व्यू डॉट लर्न Python, ये भी मैपिंग करेगा इसे। ओके, तो इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर हमने URL pattern लिखा है। बस इतने से काम होता है क्या? नहीं। अब हमें प्रोजेक्ट को भी, प्रोजेक्ट लेवल के URLs को भी बताना होगा कि हमने एप्लीकेशन के अंदर दो URLs pattern लिखे हुए हैं। तो किस तरह बताएंगे, पहले तो मैं इसे क्लोज करता हूँ इस कोर्स को, और हम जाएंगे इनर प्रोजेक्ट के अंदर और यहाँ पे हमारा URLs dot P Y, इसे क्लिक करेंगे और ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें क्या बताना होता है, पहले तो हमने सीखा है इंक्लूड। इंक्लूड एक मेथड होती है, एक फंक्शन होता है, तो हमें इसे यहाँ पर इंपोर्ट करना होता है। यहाँ पे कॉमा लगाओ पाथ के बाद और यहाँ पे लिखेंगे इंक्लूड।
बस इंक्लूड को आपको, इंक्लूड फंक्शन को आपको इन्वॉल्व करना है इसके अंदर। सेम चीज़ यहाँ पे लिखनी है पाथ, और यहाँ पर आपको एक URL pattern लिखना है जो कि हम एप्लीकेशन के किस एप्लीकेशन के लिए लिख रहे हैं, कोर्स नाम से। तो यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैंने यहाँ पे कोर्स, यहाँ पे कोर्स भी लिख सकते हैं। ओके, कोर्स इसके लिए लिख रहे हैं, यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं। ओके, मैं एप्लीकेशन का नाम लिख रहा हूँ क्योंकि हमें जल्दी से एक रिमेंबर हो कि हम किस लिए लिख रहे हैं। ओके, अब इसके अंदर कॉमा करके आपको इंक्लूड लिखना है। इंक्लूड, इंक्लूड के बाद आपको लिखना है टपल के अंदर। टपल के अंदर क्या लिखना है आपको, सिंपल जो हम सारी चीज़ें लिख रहे थे उसी तरह चीज़ें सारी चीज़ें लिखनी है। जैसे कि यहाँ पर हम इंक्लूड कहाँ से कर रहे हैं, अब ये जो हमारा ये जो आ रहा है, ये इंक्लूड करके जो हमारा URL आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, कोर्स से। यहाँ पे लिखना है कोर्स। ओके, कोर्स लिखने के बाद आपको डॉट करना है। अब कोर्स के अंदर से हम URLs ले रहे हैं, यहाँ पे बताना होता है URLs। कोर्स के अंदर क्या है, URLs है, तो आपको ये बताना होता है। इससे पहले आपको इसे सिंगल कोट में लेना है, डबल कोट में ले लिया मैंने, सिंगल कोट के अंदर लेना है, ये एरर शो कर नहीं करेगा आपको, बस बिल्कुल सही। अब देखना हमने क्या किया, जब हम हिट करेंगे कोर्स ये URL को, तभी इंक्लूड फंक्शन में जाएगा, इंक्लूड मेथड में जाएगा। मेथड में जाने के बाद ये कोर्स को ढूंढेगा, पहले तो कोर्स ढूंढेगा कहाँ पर, यहाँ पे चलते ये कोर्स ढूंढेगा, ये कोर्स ढूंढ लिया इसने, then dot U R Ls file इसके अंदर है क्या ये ढूंढेगा, तो ये चलेगा यहाँ पर U R Ls dot P Y है इसके अंदर, तो यहाँ पर U R Ls dot P Y course के अंदर है, तो ये चला आएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आने से पहले ये पहले तो क्या करेगा, यहाँ पर आने के बाद इसी के अंदर क्या क्या फंक्शन हम URL सेट करने वाले हैं। अब अगर आपने URL सेट किया लर्न डीजे, तो ये यहाँ पर ढूंढेगा व्यूज़, व्यूज़ कहाँ है हमारा, तो यहाँ पर है, कहाँ पर है, कोर्स के अंदर व्यूज़ है, यहाँ पर ढूंढेगा लर्न Django, ये रिक्वेस्ट भेजेगा कहाँ पर, return H T T P response hello Django हमें रिटर्न करेगा। ये सारी चीज़ें बिहाइंड द सीन सारी चीज़ें चलती है। ओके, ये फंक्शन को उसी तरह हम ये URL pattern लिखेंगे तो ये लर्न Python के पास जाएगा। तो उसी तरह ये सारी चीज़ें होती हैं। अब सेम चीज़ें हमें फीस के लिए भी लिखनी है। हमने अब तक किस लिए लिखा है, लिखा है हमने कोर्स के लिए, सेम चीज़ें हमें फीस के लिए लिखनी है। अब यहाँ पे URLs भी है, व्यू भी है। सिंपल हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। ये जो व्यू है हमारे दो हमने व्यू बनाए हैं, तो मैं इसी को कॉपी करता हूँ और चलते हम, मैं इस इन दोनों को हटा देता हूँ अब कोर्स को, चलते फीस के अंदर और व्यू के अंदर, और मैं इन सारी चीज़ें को हटा देता हूँ। सारी चीज़ों को सेव कर लेना बस आप।
मैं सेव कर ले रहा हूँ। ओके, सेव कर लेना, क्योंकि सेव करना बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो आपको कभी-कभी एरर शो करता है सेव न करने के कारण। अब हमने क्या किया, फीस के अंदर व्यू में आए, हमने यहाँ पे लिखा है सारी चीज़ें। लर्न Django की जगह हम फीस Django करते हैं और यहाँ पे हम लर्न Python की जगह फीस Python करते हैं, बस। और यहाँ पे हेलो Django, तो हेलो Django मैं करता हूँ यहाँ पे 500, जस्ट मैं कुछ भी लिख रहा हूँ, समझिए आप। यहाँ पे हेलो Python 5000, ओके, कुछ भी रखिए, नहीं तो हम फीस के लिए क्या करते हैं, इसे हटा देते हैं, उतने हम इतना ही लिखते हैं बस। ओके, फीस Django, Django की थोड़ा ज़्यादा रखते हैं, Python के लिए हम थोड़ा सा कम रखते हैं। ओके, अभी हमने यहाँ पे कंट्रोल एस करना है, यहाँ पर भी हम फीस के अंदर दो फंक्शन बनाए, define fees Django, fees Python, और हमने एच टी टी पी रिस्पॉन्स में एक टेक्स्ट दी है फाइव फाइव थाउजेंड और फोर थाउजेंड। आप नंबर देख सकते हैं, टेक्स्ट देख सकते हैं, आप इमेज देख सकते हैं, कुछ भी चीज़ें देख सकते हैं। ओके, अब इस फीस, इस व्यू के लिए, इन फंक्शन के लिए हमें URL pattern भी डिफाइन करना होगा। ये अलग एप्लीकेशन है। ओके, फीस एप्लीकेशन के अंदर देख रहे हैं हम, हमने पहले देखा है कोर्स एप्लीकेशन के अंदर और उसे कंप्लीट किया है। अब मुझे देखना है यहाँ पर फीस एप्लीकेशन के अंदर सेम चीज़ें लिखनी है, बस हमें इस URL में जाना है और इन दोनों के लिए URLs डिफाइन करनी है। सिंपल इसके अंदर आना है। पहले तो हम क्या करते हैं, ये जो हमारा, हमारा कहाँ पर है फीस, ये कोर्स है हमारा, एक कोर्स के अंदर की जो URLs है मैं इसी को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। कॉपी, देन चलते हैं हम व्यूज़ के अंदर, मैं इसे हटा देता हूँ सारी चीज़ों को। तो ये फीस के अंदर URLs और मैं करता हूँ यहाँ पर पेस्ट। अब मुझे यहाँ पर क्या चीज़ें चेंजेस करनी है यहाँ पे देखना, बस हमें यहाँ पर बस यहाँ पे लर्न Django की जगह फीस Django करना है, URL pattern fees Django DJ, और यहाँ पे हमें करना है फीस PY। बस हमने URL pattern लिखे अलग अलग, और यहाँ पे व्यूज़, और ये जो मैपिंग करेंगे फंक्शन, फंक्शन के नाम क्या है फीस के अंदर, मैं इसे भी हटा देता हूँ, इसका कोई काम नहीं। ये जो है व्यू हमने लिखा है ये फीस के लिए, ये फीस Django, ये फीस Python, तो हमें इन फंक्शन को मैपिंग करना है, फीस Django और यहाँ पे लिखना है फीस Python, बस सिंपल। हमने दोनों दोनों एप्लीकेशन के अंदर इनसाइड URLs हमने लिख लिए हैं बस।
हमने कोर्स के लिए हमने क्या किया है, हमने प्रोजेक्ट लेवल पर भी URLs डिफाइन किए हैं। अब इस फीस के लिए भी करना होगा, हमें बताना होगा कि Django को कि हमने URLs inside application लिखे हैं, तो ये हमें प्रोजेक्ट लेवल पर बताना होता है। यहाँ पर आएंगे प्रोजेक्ट लेवल पर, यहाँ पर कहाँ पर मैं इसे हटा देता हूँ सारी चीज़ों के यार, पहले तो सेव करना। ओके, तो इसे इसे क्लोज करता हूँ, इसे क्लोज करता हूँ। ये जो है हमारे दो एप्लीकेशन है, कोर्स फीस, बस इनके अंदर हमने URLs डिफाइन किए, इन्हीं के अंदर सारी चीज़ें की है। बस हमें इस प्रोजेक्ट लेवल पर जाना है और यहाँ पर URLs है, इसे क्लिक करना है। अब इसके अंदर आने के बाद आपको जैसे हमने कोर्स के लिए लिखा है ये पाथ सारा सेम इसी के लिए करना है, फीस के लिए। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ फीस और यहाँ पे कॉमा लगाना है पहले। ओके, ये आपको ये शो नहीं करेगा। फीस ये एप्लीकेशन के लिए, फीस एप्लीकेशन के लिए मैंने यहाँ पे URL pattern define किया, देन कॉमा इंक्लूड। अब यहाँ पे आपका एप्लीकेशन का नाम क्या है, एप्लीकेशन का नाम फीस है और इसके अंदर भी U R Ls dot P Y files है। अब ये किस तरह काम करेगा, पहले तो ये हम URL hit करेंगे फीस, तो ये इंक्लूड करेगा फीस को। कहाँ पर है फीस वाला एप्लीकेशन हमारा, ये वाला, इसके अंदर चला जाएगा और ढूंढेगा URLs कहाँ पर है, यहाँ पर, तो यहाँ पर चला आएगा। देन हम जब हिट करेंगे फीस डीजे तो इस फंक्शन को मैपिंग करेगा। देन हम अगर फीस पीवाई हिट करेंगे तो ये इस फंक्शन के लिए मैपिंग करेगा। ये सारी चीज़ें होती है बिहाइंड द सीन. तो चलते हैं हम हमारी जो यूज़र इंटरफेस के लिए दिखता है सारी चीज़ें किस तरह दिखती है, किस तरह करेंगे। ओके, तो पहले तो आपको क्या करना है, server को रन करना है सिंपल। यहाँ पे करना है python और यहाँ पे आपको मैनेज डॉट पी वाई और यहाँ पे लिखना है रन server और यहाँ पे लिखना है इंटर प्रेस करना है आपको सिंपल। ओके, तो बिल्कुल सही यहाँ पर हमारा जो स्टार्टिंग डेवलपमेंट server है बिल्कुल सही यहाँ पे स्टार्ट हुआ है। अगर कोई आपको एरर शो करे, मतलब आपने जो मिस्टेक की है कहाँ पर कहाँ पर करेंगे ये सारी चीज़ें आपने जो, तो मैं इसे हटा देता हूँ सारी चीज़ों को। सेव करना है बस, पहले सारी चीज़ों को सेव करना है। हमने क्या किया है, ओके, तो हमने पहले तो एक प्रोजेक्ट बना है CodewithKiran 5 नाम से। इसके अंदर दो एप्लीकेशन हमने क्रिएट किए, कोर्स फीस। बस दो एप्लीकेशन क्रिएट करने के बाद हम इन दो एप्लीकेशन के अंदर हमने सेटिंग डॉट पी वाई के अंदर चले गए और इसे पहले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया कोर्स फीस। ओके, तो इसे सेव करके हमने इसे क्लोज कर दिया सिंपल। बस यहाँ पर काम हो चुका है। ये ये होने के बाद हम इसे भी क्लोज करेंगे। अब हमें URLs pattern लिखने थे एप्लीकेशन के अंदर ही, ओके, इनसाइड एप्लीकेशन। तो हमने पहले तो कोर्स एप्लीकेशन को पकड़ा, तो इसी के अंदर हमने क्या किया, U R Ls dot P Y file बनाई। कहाँ पर, कैसे, राइट क्लिक किया और न्यू फाइल पर क्लिक करके U R Ls dot P Y Python file बनाई। ये फाइल बनाने के बाद हमने क्या किया, दो फंक्शन बेस्ड व्यू बनाए व्यू के अंदर यहाँ पर।
तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने दो फंक्शन बेस्ड व्यू बनाए। ये हमने पिछले कई वीडियो से सीख रहे हैं कि फंक्शन बेस्ड व्यू किस तरह बनाया जाता है। ये फर्स्ट फंक्शन व्यू और ये सेकंड फंक्शन व्यू। ओके, अब इन दो फंक्शन व्यू के लिए हमने URLs डिफाइन करने थे। तो URLs डिफाइन करने के लिए हमने इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर ही एक U R Ls dot P Y file बनाई और इसी के अंदर हमने सिंपल जो कंसेप्ट थे हमारी URLs pattern बना के उसी को हमने बनाया। यहाँ पे हमने पाथ इंपोर्ट किया एंड फ्रॉम डॉट हमने जो कोर्स से ले रहे डॉट उसी के अंदर है पेरेंट, पेरेंट एप्लीकेशन के अंदर है, तो इंपोर्ट किया हमने व्यूज़ को और हमने दो एप्लीकेशन के अंदर अलग-अलग दो URL pattern मैपिंग किए। बस इतना सा काम होता है क्या? नहीं। अब हमें बताना होता है कि हमने इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर URL pattern डिफाइन किए है तो हमें मेन प्रोजेक्ट को बताना होता है। तो मैं इस, इसका काम हो गया और सेव कर लिया हमने और इसके बाहर चले गए और हम चलते हैं इनसाइड एप्लीकेशन के URL के अंदर। तो इसे क्लिक किया हमने, देन इसी के अंदर हमने URL pattern है इसे क्लिक कर लिया। अब हमें जो सेम चीज़ें थे, हमें जब इनसाइड एप्लीकेशन हम लिखते थे इनसाइड एप्लीकेशन URL pattern, तब हमें इंक्लूड इस फंक्शन का, इन फंक्शन का मेथड का यूज़ करना होता है। तो इसे यूज़ करने के लिए किस तरह यूज़ करना है, पहले तो आपको URL pattern जैसे लिखते थे उसी तरह लिखना है जिस एप्लीकेशन को लिए लिख रहे हैं। देन कॉमा इंक्लूड लिखना है आपको। इंक्लूड के बाद टपल में पास करना है सिंगल कोट के अंदर आपका एप्लीकेशन का नाम, जो एप्लीकेशन का नाम है सेम होना चाहिए बस। यहाँ पर और ये, ये अलग है, ये अलग है। ओके, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, ये भी ध्यान रखना है। ये यहाँ पर आप जो एप्लीकेशन का नाम है सेम लिखना होगा। यहाँ पर आप कोर्स लिखे या कोर्स दो तीन चार पाँच कुछ भी लिखे, कोई फर्क नहीं पड़ता यहाँ पर लिखने से। ओके, ये भी ध्यान रखना है, नहीं तो ये भी सेम ये भी सेम कंफ्यूज ना हो जाए। ओके, देन आपको कोर्स के अंदर हमने dot U R S file भी है हमारी, तो URLs file है हमारी, तो हमने ये URLs file दे दी यहाँ पर। ओके, तो ये सारी चीज़ें थी। उसी की तरह हमने फीस के लिए भी ये सारी चीज़ें की है। आप देखते हैं हमने server रन किया है, चलते हैं हमारे वेब server के अंदर। ओके, तो हम यहाँ पे वेब server पर आ चुके हैं। तो सिंपल आपका जो भी पोर्ट आपने कॉपी किया है इसे पेस्ट करना है, यहाँ पर पेस्ट कर कर हिट करना। तो हिट करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पे हमारे पास एक admin URL page not found का तो एरर शो करेगा क्योंकि हमने इंडेक्स पेज पर हमने कुछ चीज़ें नहीं बनाई हैं। Simple first admin, second URL है कोर्स, थर्ड URL है फीस। अब फर्स्ट हम कोर्स के लिए देखते हैं, स्लैश लगाना, यहाँ पे कोर्स और इंटर प्रेस करना। अब इंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको इस कोर्स के अंदर कुछ नहीं मिलेगा। जब आप कोर्स के बाद आप URL हिट करेंगे, हम उसके बाद URL लिखे हैं। ओके, क्योंकि हमने इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर URL डिफाइन किया है। तो आपको स्लैश लगाना है और यहाँ पे लिखना है लर्न डीजे ये और इंटर प्रेस करना।
तो बिल्कुल सही, आप देखना यहाँ पर हमारा जो ये किस तरह काम कर रहा है। पहले तो यहाँ पे चलते हैं। तो मेन ये प्रोजेक्ट लेवल पर यूआरएल पैटर्न है हमारा। ओके, तो हमने हिट किया कोर्स को। ओके, कोर्स को ये यूआरएल आप कुछ भी लिख सकते हैं, आपकी चॉइस होती है क्या लिखना है, शॉर्ट लॉन्ग कुछ भी नाम से। ओके, जैसे कि यहाँ पर इस तरह नहीं होती सारी चीज़ें, अलग अलग होती है, जैसे कि होम अलग अलग, कोर्स कॉन्टैक्ट अलग अलग URL pattern यहाँ पे शो करते हैं, होम वगैरह। ओके, तो हमने इंक्लूड किया, इंक्लूड कहाँ पर किया हमने, कोर्स के अंदर। कोर्स के अंदर यूआरएल पैटर्न हम लिख रहे हैं, मतलब इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर। अब ये क्या करेगा, इंक्लूड करेगा। जब हम ये हिट करेंगे तो इंक्लूड कहाँ पे करेगा, इस एप्लीकेशन को। देन इस एप्लीकेशन के अंदर ढूंढेगा यूआरएल सही क्या, तो यहाँ पर ये चला जाएगा, यहाँ पे ये कोर्स में, कोर्स के अंदर कहाँ पर है ये यूआरएल्स, तो ये यूआरएल्स के अंदर चला जाएगा। ओके, यूआरएल्स के अंदर चला जाने के बाद हमने हिट किया, उसके अंदर जाने के बाद लर्न डीजे, तो यहाँ पे देख सकते हैं लर्न डीजे। ओके, हमने हिट किया। अब हिट करने के बाद यहाँ पर चला जाएगा यूआरएल, ये पहले ढूंढेगा, ये हिट करने के बाद व्यूज़, व्यूज़ कहाँ पर है, तो देखना यहाँ पे कोर्स के अंदर व्यूज़ यहाँ पर है। ओके, व्यू यहाँ पर है। पहले डॉट करके हमने इसके अंदर का फंक्शन लिखा लर्न Django, तो ये व्यू के अंदर ढूंढेगा, यहाँ पर आके लर्न Django कहाँ पर है, यहाँ पर है। रिक्वेस्ट भेजेगा, हमारे रिक्वेस्ट भेजेगा उसे, रिटर्न हमें मिलेगा H T T P response hello Django. तो ये बिहाइंड द सीन सारी चीज़ें चलती है और ये कोड हमें शो करेगा। ओके, तो ये सारी चीज़ें इस तरह होती है। अब ये चीज़ें मैं इतनी बेसिक से बता रहा हूँ, आगे आगे जैसे हम जाएंगे ये स्किप भी करेंगे। ओके, तो इसीलिए मैं इतने आपको, क्योंकि स्टार्टिंग है तो आपको बेसिक बेसिक से पता होनी चाहिए सारी चीज़ें, बिहाइंड द सीन क्या चीज़ें चल रही हैं। ओके, सेम चीज़ें सारी चीज़ें जब हम यूआरएल को हिट करेंगे लर्न पी वाई, तो ये फंक्शन चलेगा हेलो python, ये सारी चीज़ें होती है। जैसे कि हम हिट करेंगे यहाँ पर, अब हमने यहाँ पे लर्न डी वाई पास किया, लर्न पी वाई पास करेंगे और इंटरफेस करेंगे। देखना यहाँ पे चेंज हो चुका है हेलो python, बिल्कुल सही काम कर रहा है हमारा कोड। मतलब अब हम उसी तरह हम क्या कर सकते हैं, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर अब फीस के लिए देखते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे फीस, फीस स्लैश लगाना। स्लैश लगाने के बाद आपको क्या करना है, फीस के अंदर हमने यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो मेन यूआरएल पैटर्न है ये फीस है, जहाँ यानी कि प्रोजेक्ट लेवल पर, और हमने इसे इंक्लूड किया है फीस इस एप्लीकेशन के अंदर का यूआरएल। तो इसे क्लोज करते हैं हम इस कोर्स को, ये कोर्स का काम हो चुका है और इसका यूआरएल यानी कि व्यू फाइल भी क्लोज करते हैं। अब हम आते हैं इस फीस के अंदर, तो मैं इस कोर्स को क्लोज करता हूँ, इस फीस के अंदर आते हैं और इसका यूआरएल देखते हैं।
देखना यहाँ पर पहला यूआरएल है हमारा फीस डीजे। ओके, तो यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे लिखेंगे फीस डीजे। अब आप कहेंगे कि ये सारी चीज़ें आप हिट कर रहे हैं सर, आप लिख के बता रहे हैं, ये सारी ये सारी चीज़ें आप जब रियल आप किसी website पर विजिट करते हो तो इस तरह नहीं लिखते, नहीं लिखते, मुझे ही पता है। ये सारी चीज़ें जो आगे है, जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर होम दिखता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अलग-अलग पेज में आप रिडायरेक्ट करेंगे, ये सारी चीज़ें अलग-अलग होती है। अब यहाँ पर आप लिख के क्यों बता रहे हैं, ये चीज़ें कई लोगों को यहाँ पे यहाँ पे दिमाग के बाहर जा रही होगी कि आप लिख क्यों रहे हैं। तो हम यहाँ पर बेसिक से सीख रहे हैं ये सारी चीज़ें किस तरह चलती है बियॉन्ड द सीन. ओके, जब हम सारे प्रोजेक्ट लेवल पर पहुँचेंगे, जब प्रोजेक्ट रियल प्रोजेक्ट पर बनाएंगे हम, जैसे कि H T M, H T M L का यूज़ करके, सी एस एस का यूज़ करके, बूटस्ट्रैप का यूज़ करेंगे, जब हम डिज़ाइन बनाएंगे, सारी चीज़ें यहाँ पर डिज़ाइन दिखाएगी आपको, होम, कॉन्टैक्ट, ये सारी चीज़ें दिखेंगे, तब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपके पास जो भी यू आर एल पैटर्न है यहाँ पे ऑटोमेटिकली आएगा। यहाँ पे कॉन्टैक्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे कॉन्टैक्ट दिखाई देगा। ये सारी चीज़ें हम आगे एडवांस जब जाएंगे, मगर आपको बेसिक ही पता नहीं तो ये सारी चीज़ें आगे के कैसे सीखोगे। ओके, तो इसीलिए हम ये सारे जो यू आर एल पैटर्न हैं, हम ये हमारी ओर से हार्ड कोडिंग कर रहे हैं, ये भी समझना आपको ज़रूरी है। ओके, जैसे जैसे हम आगे जाएंगे सारी चीज़ें ये बहुत ही आसान होते हैं, मगर आपको बेसिक पता होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें बिहाइंड द सीन किस तरह चल रहे हैं, क्योंकि जब आप यू आर एल पैटर्न बनाएंगे तब जैसे आप एडवांस लेवल पर पहुंचेंगे, आपको यही पता नहीं कि बेसिक किस तरह ये फ्लो चल रहा है, बिहाइंड द सीन किस तरह ये चीज़ें चल रही है, तो आप आगे लेवल पर आप पहुंच नहीं पाओगे। ओके, तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। तो उसी तरह डेवलपर ऐसे नहीं बनते हैं, ये सारी चीज़ें पता होती है उनके, तभी तो वो डेवलपर बनते हैं इतनी इंटेलिजेंट। ओके, तो फीस डीजे लिखा हमने ये यूआरएल, ये यूआरएल हिट करेगा। ओके, तब देखना फीस डीजे का जो हमारी जो हमने दी थी फाइव थाउजेंड, तो देखना यहाँ पे, तो ये पहले तो व्यू में देखेगा, फीस डीजे क्लिक करने के बाद व्यू, व्यू के अंदर क्या फंक्शन है, फीस Django, तो चलेगा यहाँ पर फीस के अंदर, और यहाँ पे व्यू, और व्यू का जो फीस Django है यहाँ पर जो हमने दिया है रिस्पॉन्स, ये हमें रिस्पॉन्स करा है, सिंपल। उसी तरह हम फीस पी वाई लिखेंगे, हिट करेंगे तो देखना फोर थाउजेंड हमने सेम चीज़ें हो रही है सारी चीज़ें। ओके, सेम सेम होती है सारी चीज़ें। अब ये सारी चीज़ें हमने क्या किया है, बहुत ही आसान, जो हमने, हमने क्या किया है यहाँ पर सिंपल हमें H T T P response हमने दिया और यहाँ पे टेक्स्ट दिए है, कुछ भी चीज़ें आप देख सकते हैं। मगर जब हम आगे आगे जैसे बढ़ेंगे तो हमें एच टी एम एल का कोड भी इंक्लूड करना होता है यहाँ पर।
मतलब एच टी एम एल का कोड लिख इंक्लूड करना है, मतलब इतना आपको ऐसा नहीं कि आपको एक्सपर्ट होना है एच टी एम एल का लिखना है ये सारी चीज़ें, उतना सारा नहीं है। यहाँ पर Visual Studio Code में बहुत ही सिंपल सारी चीज़ें लिख सकते हैं। इमिट होता है यहाँ पर, इमिट हम आगे आगे जैसे सीखेंगे इमिट क्या होता है ये भी देखें, देखेंगे। इमिट दबाएंगे, सिंपल एच टी एम एल का ऑलरेडी सारा कोड यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आ जाता है। बस आपको उसी के अंदर आपका Django का क्या लिखना है, आपको रेंडर करके दिखाना है, ये सारी चीज़ें आगे देखते हैं। ओके, बस आपको इतनी समझ आनी चाहिए कि आपका जो एप्लीकेशन लेवल पर URLs Pattern आप डिफाइन कर रहे हैं, किस तरह ये बिहाइंड द सीन काम कर रहे हैं, आपको ये पता होना चाहिए। बस इतना ही है सारा चीज़ें, ये किस तरह काम करते हैं, किस तरह आप चीज़ें आपको दिखाई देती हैं, यूज़र को शो करती है, ये चीज़ें सारी चीज़ें होती हैं। ओके, और इसका बहुत ही आसान मैंने एग्जांपल बताया था कि महारानी और क्यून दो एप्लीकेशन मतलब दो प्रोजेक्ट बनाने हैं अलग-अलग। तो आपको क्या करना है, ये एक दो एप्लीकेशन मतलब दो प्रोजेक्ट बनाने हैं, महारानी और क्यून अलग-अलग, और दोनों का एप्लीकेशन के अंदर का जो बिजनेस लॉजिक है सेम होगा। ओके, सेम होगा, सेम होगा तो अगर आपने प्रोजेक्ट लेवल पर URLs डिफाइन किए हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर, सिर्फ प्रोजेक्ट लेवल पर, तो आपको इस प्रोजेक्ट पर डिपेंड होना पड़ेगा। फिर आपका जो भी एप्लीकेशन आप जब कॉपी करेंगे फीस को और ये कोर्स को, तब आपको बहुत ही मुश्किल होती है। कैसे मुश्किल होती है? क्योंकि URLs Pattern फिर से आपको इसके अंदर से लेने होंगे, इसके अंदर तो नहीं होंगे क्योंकि हमने प्रोजेक्ट लेवल पर यहाँ पे डिफाइन करेंगे तो बहुत ही डिफिकल्टी होती है। जब हम उसी के अंदर इस प्रोजेक्ट के अंदर लेस डिपेंडेंसी बनाते हैं इस एप्लीकेशन को, कि इन्हीं के अंदर सारी चीज़ें इसी के जो ज़रूरी है इसी के URLs में हम डिफाइन करते हैं सारी चीज़ें, तो बहुत ही इन्हांस होता है हमारा प्रोजेक्ट, बहुत ही फास्ट होता है। एक तो हम इसे रीयूजेबिलिटी कर सकते हैं अदर, अदर प्रोजेक्ट के अंदर। सिंपल इसे कॉपी करेंगे, इसे क्या कर, करना होता है हमें, सिंपल इसे कॉपी करना होता है इन प्रोजेक्ट को और उस प्रोजेक्ट के यानी कि इस एप्लीकेशन को, ओके, इन एप्लीकेशन को कॉपी करना है और उन प्रोजेक्ट के अंदर आपको कॉपी पेस्ट करना है, क्योंकि हम, हम इस प्रोजेक्ट को कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते हैं और ये प्रोजेक्ट अलग हो सकता है, वो प्रोजेक्ट थोड़ा सा अलग हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें बिहाइंड द सीन चलती हैं, इसलिए हमें ये सारी चीज़ें लिखना आसान होता है, सारी चीज़ें को हमें रीयूजेबिलिटी होती है, इन्हांस करना ज़रूरी होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो इसका एक फ़ायदा होता है कि URLs inside application लिखते हैं। ओके, तो ये सारी चीज़ें थी इस वीडियो में, और मैं आशा करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ चुकी होगी। अगर एक बार देखा है तो समझ में नहीं आ रही है तो फिर से देखिए, दोबारा देखिए, आपको बिल्कुल सही से समझ में आएंगे। और आशा करता हूँ इस वीडियो में आपकी जो चीज़ें आपने देखी है आपने भी की होगी। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.